This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only.
ये RDP काफी ज्यादा फास्ट है, तकरीबन उसी तरह वर्क कर रही है जैसे एक पेड RDP वर्क करती है, ठीक है। यहाँ पर हम गो पर क्लिक करते हैं और देख लेते हैं कि इस टाइम हमें कितनी इंटरनेट की स्पीड मिल रही है। ले जी चेक करें, टू जीबी प्लस हो चुकी है यहाँ पर इंटरनेट स्पीड। तकरीबन इतनी ही ये डाउनलोडिंग आएगी, इतनी ही ये अपलोडिंग की स्पीड आपको प्रोवाइड करेगी और ये टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है, ये बात आपने जहन में रखनी है। अस्सलाम वालेकुम, we are finally back with another new video after a very long time. उसकी रीजन ये है कि भाई साहब यूट्यूब ने हमसे बहुत ज्यादा प्यार किया है। यूट्यूब ने मेरी दो साल पुरानी वीडियो ढूंढ के निकाली और उस पर दे दी एक्टिव कम्युनिटी गाइडलाइन की स्ट्राइक। अब मुझे नहीं पता यूट्यूब हमसे इतना प्यार क्यों करता है, लेकिन भाई उसने ढूंढ कर वो वीडियो निकाली और उस पर स्ट्राइक दे दी जिसके बारे में मुझे पता भी नहीं था। इसलिए मैं पिछले तीन महीने से कोई भी अपने चैनल पर वीडियो वगैरह अपलोड नहीं कर पाया। आफ्टर वेरी लॉन्ग टाइम अब मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। आपको पता है कि हमारे चैनल पर ऑलरेडी वार्निंग आई हुई थी यूट्यूब की तरफ से, बट अब एक वन एक्टिव कम्युनिटी गाइडलाइन की स्ट्राइक भी आ चुकी है। जब आपको ये वाली स्ट्राइक आती है तो तीन महीने के लिए आपका चैनल जो है वो बंद कर देता है यूट्यूब। उस पर ना तो आप कोई वीडियो अपलोड कर सकते हो और ना ही कोई पोस्ट वगैरह कर सकते हो। अब ये सब कुछ चक्कर खत्म हुआ तो फाइनली मैं ये वीडियो अपलोड करने लगा हूँ। पता नहीं यार यूट्यूब हमसे इतना प्यार क्यों करता है। खैर यूट्यूब को छोड़ें, आज के टॉपिक की तरफ आते हैं। बहुत से भाई लोगों के मैसेजेस आ रहे हैं, कॉमेंट्स आ रहे हैं कि यार हमें फ्री की RDP क्रिएट करना सिखाएं जिसमें ना तो हमें क्रेडिट कार्ड की जरूरत हो ना ही डेबिट कार्ड की जरूरत हो, लाइफ टाइम के लिए हम उसको यूज कर सकें, उसके अंदर फास्ट इंटरनेट हो, RDP की स्पीड भी अच्छी हो, उसके अलावा हम उस RDP को इंस्टेंट क्रिएट करके इंस्टेंटली हम उसको यूज कर सकें और जब तक चाहें तब तक हम उसको यूज कर सकें। तो भाई लोगों परेशान नहीं होना, भाई आप लोगों के लिए एक ऐसी RDP लेकर आ चुका है, तो आप लोगों ने ये वीडियो लास्ट तक जरूर देख लेनी है जिसमें मैं आपको कंप्लीट तरीका बताऊंगा how to create a free RDP for life time in 2024। अब टाइम नहीं वेस्ट करते, वीडियो को स्टार्ट करते। लेकिन अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर लें। जब आपकी ये वाली RDP सक्सेसफुली बन जाए आफ्टर वॉचिंग this video, तो आपने आकर इस वीडियो के नीचे कमेंट लाजमी करना है कि भाई RDP सक्सेसफुली क्रिएट हो चुकी है। ये बड़ा पक्का काम है यार, ये मैं हर किसी को कहता हूँ और हर वीडियो में कहता हूँ कि आपने कमेंट लाजमी करना है। नहीं बन रही तब भी तो मैं उसका आपको सोल्यूशन बता दूंगा, अगर आपकी बन जाए तब भी आपने आके कमेंट लाजमी करना है, ठीक है। अब टाइम नहीं वेस्ट करते, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके भाई लोगों, सबसे पहले तो आपने एक काम करना है, आपको मैं इस नोट पैड का लिंक दे दूंगा अपनी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में। अगर डिस्क्रिप्शन में आपको ये नोट पैड का लिंक ना मिला तो आपको इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा हमारे व्हाट्सएप चैनल का लिंक, तो वहां पर मैं ये वाला नोट पैड का लिंक दे दूंगा जहां से आप जाकर इसको डाउनलोड करोगे। नोट पैड का होना आपके पास जरूरी है क्योंकि इसके अंदर कुछ चीजें हैं जिसके थ्रू आप इस RDP को यूज करोगे। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, इस नोट पैड को डाउनलोड कर लेना है। नोट पैड को डाउनलोड करने के बाद आपने अपने किसी भी ब्राउजर में आना है। ब्राउजर में आने के बाद आपने क्या करना है, ये जो सा फोर्थ सेटअप लिंक है ना, आपने क्या करना है, इसको यहाँ से करना है कॉपी, ठीक है। मैं आपको शुरू से बता रहा हूँ, बस जैसे जैसे मैं करता जा रहा हूँ आपने वो वो फॉलो करना है, आपकी RDP हंड्रेड नहीं टू हंड्रेड परसेंट बन जाएगी, ठीक है। और ये वर्किंग मेथड है, आपने परेशान नहीं होना। यहाँ से आपने फोर्थ लिंक को कॉपी किया, न्यू टैब में आ जाना है किसी भी ब्राउजर के, ठीक है। यहाँ पर आके आपने इसको पेस्ट किया और सर्च कर देना है, ठीक है। जैसे आप इसको सर्च करोगे आपने क्या करना है, यहाँ पर आकर इस छोटे सी सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लेना, ठीक है। डाउनलोड नाउ पर आपने क्लिक करना है और कुछ इस तरह का आपके सामने इशू होगा। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो ये वाला जो है ये मैंने ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है। तो आपने इसको डाउनलोड करने के बाद तकरीबन ये सत्तर एम बी के करीब है, तो आपने इसको डाउनलोड कर लेना है। जैसे आप इसको डाउनलोड कर लोगे उसके बाद आपने क्या करना है, इसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करना बहुत ही आसान है। इसको डबल क्लिक करो, नेक्स्ट करो, एक्सेप्ट करके इसको इंस्टॉल कर लो, ठीक है। कोई परेशानी वाली बात नहीं है, बिल्कुल सिक्योर है, तो परेशान मत हो जाना, ठीक है। जब आप इस, आपके पास ये डाउनलोड होकर इंस्टॉल हो जाए उसके बाद आपने एक दफ़ा अपने पीसी को या लैपटॉप को रीस्टार्ट कर लेना है। कुछ इस तरह का आपके सामने इसका इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद आपने क्या करना है, फिर दोबारा से ब्राउजर में जाना है, नोटपैड को ओपन करना है। आपने क्या करना है, ये थर्ड जो सा लिंक है ना, इसको यहाँ से आपने कर लेना है कॉपी, ठीक है। इसको कॉपी करने के बाद आपने फिर नए टैब में जाना है, बल्कि इसका काम खत्म हो गया, यहीं पर आप इसको कॉपी एंड पेस्ट कर दीजिए, थर्ड लिंक है, ठीक है। यहाँ पर आना है आपने एनजी रॉक की वेबसाइट में। यहाँ पर आने के बाद आपने क्या करना है, साइन अप पर क्लिक करना है। साइन अप करना बहुत ईजी है, सिंपल अपना ईमेल दें, पासवर्ड दें और आपका अकाउंट इंस्टेंटली क्रिएट हो जाएगा। मेरा ऑलरेडी बना हुआ है तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक कर दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपके सामने देखिए ये कुछ इस तरह का इसका डैशबोर्ड यहाँ पर आपको शो होगा, ठीक है। कुछ पहले ये थोड़ा चेंज था, अब अपग्रेड हो चुका है या अपडेट हो चुका है, एनजी रॉक ने इसको अपडेट कर दिया। तो यहाँ पर आकर आपने इसको भी छोड़ देना है। एक न्यू टैब ओपन करें, यहाँ पर अब आपने क्या करना है, नोटपैड में जाए। नोटपैड में जाने के बाद अब आपने क्या करना है, ये जो सा फर्स्ट लिंक है ना, आपने क्या करना है, इसको सिंपल is that ये आपको ये दिया गया, आपने इसको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपने अपने ब्राउजर में आना है और यहाँ पर आकर इसको कॉपी एंड पेस्ट करके सर्च कर देना, ठीक है। अब आपने ये वाला ना जो लिखा हुआ लिंक, ये आपने उस ब्राउजर के अंदर जाके करना है जिसके अंदर आपका गूगल या जीमेल का अकाउंट लॉग इन हो, ठीक है। लॉग इन होना आपका जरूरी है, अदरवाइज आपका ये वर्क नहीं करेगा। तो आपके पीसी या लैपटॉप में जिस भी ब्राउजर ब्राउजर में आप करोगे उसमें आपका जीमेल का अकाउंट लॉग इन होना जरूरी है। जैसे आप इसको करोगे तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली आपका जीमेल को डिटेक्ट कर लेगा और यहाँ पर देखें ये लोडिंग स्टार्ट कर देगा। तो आपने यहाँ पर चंद सेकंड के लिए वेट करना है। ओके, यहाँ पर आपके सामने देखें वो लोडिंग होने के बाद कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस दे देगा ऑटोमेटिकली, आपने कुछ भी नहीं छेड़ना। अब आपने क्या करना है, यहाँ पर अगेन नोटपैड में आना है और ये जो सा सेकंड लिंक है ना, आपने क्या करना है, इसको यहाँ से शुरू से सी यू आर एल से आपने कॉपी करना है और ये नीचे विंडोज टेन तक आपने इसको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपने यहाँ पर आना है, एक बार इसको क्लिक करना है ताकि वो लिखने वाला आ जाए। उसके बाद आपने अपने कीबोर्ड की मदद से कंट्रोल वी कर देना है। जैसे यहाँ पर आप कंट्रोल we करोगे उसके बाद आपने अपने कीबोर्ड से एंटर पर क्लिक कर देना और यहाँ पर आपके सामने देखें ये डाउनलोड एनजी रॉक का ऑप्शन आ जाएगा। अभी आपसे मारा मांग रहा है एनजी रॉक का ऑथ टोकन, ठीक है। वो कहाँ मिलेगा, हमें जाना है एनजी रॉक की वेबसाइट में जो हमने अभी क्रिएट किया था अकाउंट। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पर आपको सेकंड नंबर पर मिल रहा है योर ऑथ टोकन, ठीक है। यहाँ पर आना है और यहाँ पर आपने ये वाला जो सा कोड है इसको यहाँ से कर लेना है कॉपी। कॉपी करने के बाद दोबारा आपने इस वेबसाइट में आना और यहाँ पर आकर उस कोड को कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। कोड पेस्ट करने के बाद आपने सिंपल यहाँ पर एंटर पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपके सामने काफी सारे रीजन देखने को मिले, ठीक है। यहाँ पर देखें स्टार्टिंग में इसके अंदर एक शॉर्ट की मिल रही है आपको, यूएस, नीचे यूरोप है, ईयू है उसका, उसके अलावा एशिया उसका एपी लिखा हुआ है, ऑस्ट्रेलिया उसका यहाँ पर एयू लिखा हुआ है, साउथ अमेरिका उसका एस ए लिखा हुआ है, जापान का जेपी लिखा हुआ है और इंडिया का यहाँ पर आई एन लिखा हुआ है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर यूएस लिख देते हैं। यार मैंने जितनी बार भी बनाई है, बेशक मैंने यूएस की बनाई है, आई एन की, इंडिया की बनाई है, जिसकी भी बनाई है ना, मुझे हमेशा एक ही यहाँ पर RDP देखने को मिली है, यानी कि एक ही कंट्री की। वो मैं आपको जब ये क्रिएट हो जाएगी तब बताता हूँ। आपने स्टार्टिंग का एक शॉर्ट की लिख देना, मैं यूएस लिख देता हूँ। उसके बाद सिंपल यहाँ पर एंटर पर आपने क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपकी जो सी वर्चुअल मशीन है वो ऑटोमेटिकली क्रिएट होना स्टार्ट हो जाएगी। तो सिंपल आपने यहाँ पर कुछ मिनट के लिए, एक से डेढ़ मिनट लगेगा, आपने वेट करना है। ओके, ये हमारी जो RDP है वो रेडी हो चुकी है। वहां पर वो जो सा मशीन क्रिएट हो रही थी वो फाइनली हो चुकी है। तकरीबन तीस से चालीस सेकंड लगे होंगे ज्यादा से ज्यादा, ठीक है। अब आपको मैं बताता हूँ आपने इस RDP को लॉग इन कैसे करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ, हमारी जो RDP है वो रनिंग पोजीशन में है, यहाँ पर आपके सामने देखें, और यहाँ पर कुछ सेकंड्स भी चल रहे हैं। ये RDP एक दफा जब आप इस तरह क्रिएट करोगे तो तरतालीस हजार दो सौ सेकंड तक चलेगी। इसका मतलब ये है कि तकरीबन कंटिन्यूसली ये बारह घंटे तक आपकी RDP चलती रहेगी। उसके बाद आपको फिर दोबारा से सेम प्रोसेस करना है अगेन RDP बनाने के लिए, ठीक है। इसमें कोई परेशानी नहीं होगी आपको। अब आपने क्या करना है, इसको लॉग इन करना है। लॉग इन करने के लिए आपने जो ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड किया था नो मशीन का, आपने इसको सिंपल ओपन करना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का आपके सामने इसका इंटरफेस आ जाएगा। आपने क्या करना है, फर्स्ट टाइम ये मैंने ऑलरेडी बनाई हुई है दो तीन, तो आपने क्या करना है, फर्स्ट टाइम पर यहाँ पर ऐड का आपको ऑप्शन मिल रहा है, आपने ऐड पर क्लिक करना और यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले कोई नाम दे देंगे। मैं यहाँ पर टेस्ट लिख देता हूँ, वैसे ही आप अपनी मर्जी से कुछ भी नाम यहाँ पर लिख सकते हो, ठीक है। उसके बाद ब्राउजर में आएंगे। अब आपने क्या करना है, यहाँ से जो सा आईपी एड्रेस है ना इसका, वो कॉपी करना है। यहाँ से शुरू से आपने इसको कॉपी करना है और ये लास्ट तक जितने नंबर है यहाँ तक आपने इसको कॉपी कर लिया, कंट्रोल सी कर ले। बाकी जब आप इसको सिलेक्ट करते हो ना तो ये ऑटोमेटिकली भी कॉपी हो जाता है। उसके बाद आपने दोबारा से नो मशीन में आना है, यहाँ पर होस्ट का ऑप्शन मिला आपको, जो आपने कॉपी किया वो यहाँ पर आकर आपने सिंपली पेस्ट कर देना, ठीक है। और यहाँ से आपने ये जो से लास्ट फाइव डिजिट्स है ना, यहाँ से आपने इसको सिलेक्ट करना है और यहाँ से आपने इसको कर लेना है कट। कट करने के बाद यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिल रहा है पोर्ट का, इसको सिलेक्ट करें और यहाँ पर आकर जो आपने यहाँ से कट किए थे भी वर्ड्स, जो गिनती के वर्ड थे, उसको यहाँ पर आपने पेस्ट कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखें ये लास्ट में एक कुछ वर्ड सा बना हुआ है, आपने इसको बैक स्पेस की मदद बैक स्पेस की मदद से क्रॉस कर देना, ठीक है। अब आपने क्या करना है, यहाँ पर ऐड पर आपने क्लिक करना है तो आपके यहाँ पर देखें एक और प्रोफाइल जनरेट हो चुकी है। अब आपने इस पर डबल क्लिक करना है और यहाँ पर आपकी जो RDP है वो कनेक्ट होना स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पर आपने ओके पर क्लिक करना है। उसके बाद ये आपसे यूजर नेम और पासवर्ड मांगे, वो भी आपको मिलेगा आपकी यहाँ पर वेबसाइट में। आपका जो यूजर है वो हर किसी का सेम ही होता है, ठीक है। यूजर जो है वो आपका होगा ये वाला, यहाँ से आपने इसको कॉपी किया, यहाँ पर आकर आपने वो यूजर नेम अपना कॉपी पेस्ट किया। उसके अलावा पासवर्ड आपका one two three four five six होगा, हर किसी का सेम होता है तो परेशानी की बात नहीं है। यहाँ पर आपको बस आपका आईपी एड्रेस जो है वो डिफरेंट मिलता है, बाकी पासवर्ड और यूजर नेम सेम ही होते हैं सबके, ठीक है। यहाँ पर हम पासवर्ड भी लिख लेते हैं one two three four five six. Okay जी, यहाँ पर मैंने अपना पासवर्ड भी लिख दिया। उसके बाद यहाँ पर मैंने save this password and connection file इस पर चेक कर दिया, ताकि अगेन मैं जब इसको RDP को ओपन करूं इसी दिन के अंदर सेम टाइम में तो मुझे ये बार बार देना ना पड़े, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको ओके पर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर देखिए हमारी जो RDP है वो कनेक्टिंग हो रही है। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पर आप यस कर दें और यहाँ पर हमारी जो RDP है वो ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है। ओके पर क्लिक करें, ओके पर क्लिक करें, फिर ओके पर क्लिक करें। यहाँ पर आपने सिर्फ ओके ओके पर क्लिक करना और आपकी जो वर्चुअल RDP है, जो वर्चुअल सिस्टम है वो रेडी हो चुका है। अब यहाँ पर आपने इसके अंदर कुछ सेटिंग वगैरह करनी है। तो अभी देखिए इसका डिस्प्ले जो है ना वो बहुत ज्यादा जूम है। हम पहले इसको एडजस्ट करेंगे। यहाँ विंडो वाले ऑप्शन पर आएंगे, इस पर एक बार क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको मिलेगा डिस्प्ले का ऑप्शन, ठीक है। डिस्प्ले पर आपने क्लिक करना और यहाँ पर आपको रेजोल्यूशन का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आना है आपने आपने अपने जो आपका मॉनिटर है ना उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर डिस्प्ले सिलेक्ट कर लेना। मेरा ये वाला है तो यहाँ पर मैं इसको सिलेक्ट करूंगा और सिंपल अप्लाई पर क्लिक कर दूंगा। उसके बाद सिंपल यहाँ पर देखें कीप this configuration, इस पर आपने क्लिक कर देना और आपका जो डिस्प्ले है वो प्रॉपरली एडजस्ट हो जाएगा। अब आपने क्या करना है भाई, आप मेन काम की तरफ आते हैं। इंटरनेट स्पीड चेक करवाता हूँ और आपको अपना लोकेशन वगैरह चेक करवाता हूँ। तो सिंपल आपने राइट क्लिक करना है, इसके अंदर आपको प्री इंस्टॉल ब्राउजर मिलता है जो कि है यहाँ पर आपने देखे इलेक्शन एप्लीकेशंस पे आना है और उसके बाद यहाँ पर आपको इंटरनेट का ऑप्शन मिलेगा। जैसे आप अपना माउस इसके ऊपर लेकर आओगे तो यहाँ पर आपके सामने देखें माइक्रोसॉफ्ट एज का ब्राउजर मिलेगा। इसके अंदर आप यूट्यूब यूज कर सकते हो, कोई भी अपना टास्क इजीली परफॉर्म कर सकोगे। तो यहाँ पर सबसे पहले इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। अब आप एक चीज नोटिस करें कि इसकी स्पीड जो है वो काफी ज्यादा अच्छी चल रही है। जो RDP की ओवरऑल स्पीड है वो काफी ज्यादा अच्छी चल रही है, वो ज्यादा लैग नहीं कर रही और ज्यादा मुझे कोई परेशानी फेस नहीं करनी पड़ रही। यहाँ पर एक्सेप्ट एंड गेट स्टार्टेड पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम क्या करते हैं इसको क्रॉस कर देंगे। हमारा जो ब्राउजर है वो ओपन हो चुका है। सबसे पहले हम यहाँ पर गूगल सर्च कर लेते हैं। गूगल में जाने के बाद सबसे पहले हम यहाँ पर टेस्ट करेंगे अपनी इंटरनेट स्पीड को, ठीक है। तो बहुत से भाई लोगों को इशू आता है कि यार जो फ्री की आरडीपीज होती है ना उसके अंदर इंटरनेट नहीं चल रहा होता। तो भाई मैं आपको चेक करवा देता हूँ, परेशानी की कोई बात नहीं है। स्पीड टेस्ट मैंने सर्च कर लिया और यहाँ पर हम इसको न्यू टैब में ओपन कर लेते हैं। अब आप देखें जैसे जैसे मैं क्लिक कर रहा हूँ साथ साथ ही वेबसाइट जो है वो वर्क कर रही है, यानी कि ये RDP काफी ज्यादा फास्ट है, तकरीबन उसी तरह वर्क कर रही है जैसे एक पेड RDP वर्क करती है, ठीक है। यहाँ पर हम गो पर क्लिक करते हैं और देख लेते हैं कि इस टाइम हमें कितनी इंटरनेट की स्पीड मिल रही है। ले जी चेक करें, टू जीबी प्लस हो चुकी है यहाँ पर इंटरनेट स्पीड। तकरीबन इतनी ही ये डाउनलोडिंग आएगी, इतनी ही ये अपलोडिंग की स्पीड आपको प्रोवाइड करेगी और ये टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है, ये बात आपने जहन में रखनी है, ठीक है। यहाँ पर देख लें तकरीबन डाउनलोडिंग स्पीड आ रही है तेईस सौ एमबी की और तकरीबन टू जीबी के करीब पहुंच चुकी है हमारी अपलोडिंग स्पीड। इसको यहाँ पर हम बंद कर देते हैं, तसल्ली हो चुकी है हमारी। अब आपको दिखा देता हूँ अपना आईपी एड्रेस और अपनी लोकेशन। यहाँ पर सर्च करते हैं माई आईपी एड्रेस लोकेशन, यहाँ पर मैंने सर्च कर लिया। उसके अलावा यहाँ पर मैंने अपने गूगल में सर्च कर लिया और यहाँ पर हम क्या करेंगे इस फर्स्ट वेबसाइट को ओपन कर लेते हैं। और जी यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो जो हमारी सिटी है वो भी सिंगापुर है, रीजन भी सिंगापुर है, उसके अलावा यहाँ पर हमारी जो कंट्री है वो भी सिंगापुर है। तो आप अगर देखें तो हमें ओवरऑल जो हमारी ये RDP है वो सिंगापुर की लोकेशन की दी गई है, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है यार, आप यूज कर सकते हो, ठीक है। इंटरनेट स्पीड आउट क्लास आ रही है, वो मैंने आपको भी चेक करवा दी। उसके अलावा आपको यहाँ पर लोकेशन वगैरह भी चेक करवा दिया। अब आप जब तक चाहें इस RDP को यूज कर सकते हो। जैसे आप यूज कर लो उसके बाद यहाँ पर इसको बंद कर दो और यहाँ से आप इसको बंद कर सकते हो। जब तक आपका ये पेज चल रहा है वो आपकी RDP चलती रहेगी, ठीक है। यहाँ पर आप अगेन इसको ओपन भी कर सकते हो, इस पर डबल क्लिक करके यहाँ से आप इसको ओपन भी कर सकते हो। तो ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो से काफी कुछ सीखने को मिला होगा। कुछ भी सीखने को मिला है तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को तो आप लोगों ने जरूर सब्सक्राइब करना है। उसके अलावा जब आप ये RDP सक्सेसफुली बना लें तो आपने मुझे कॉमेंट में आके लाजमी बताना है। अगर कोई प्रॉब्लम आती है तब भी आप कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करें, मैं आपको उसका सोल्यूशन बता दूंगा। अब बहुत जल्द मैं एक ऐसी RDP पर वीडियो लाऊंगा जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होगी और वो उसमें आपको फुल एडमिन एक्सेस मिलेगी, आप किसी भी पीसी के अंदर उसको लॉगिन वगैरह भी कर सकोगे। तो उसके लिए आपको चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है ताकि आपसे वो वीडियो मिस ना हो सके। अब मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।